अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Nawrin channel. तो आज का व्लॉग इन्फॉर्मेटिव होने वाला है आप लोगों के लिए। तो मैं आप लोगों को आज बताने वाला हूं कि passport office में क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं passport renewal कराने के लिए। kolkata में passport office कहाँ है और पासपोर्ट में क्या-क्या प्रोसेस होता है मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए बिना टाइम को वेस्ट किए हुए हम लोग चलते हैं वीडियो की तरफ। अब मैं बस में बैठ चुका हूँ रूबी जाने के लिए, जो हमारा passport office है। तो मिलते हैं passport office के पास।
2,000 years later.
तो मैं ruby hospital के पास उतर चुका हूँ। यहाँ से पैदल पाँच मिनट का रास्ता है passport office जाने के लिए। देखिए ये है हमारा passport office, यहीं से आपको इंटर करना होगा। तो मैं दिखा देता हूँ यहाँ कितना क्राउड है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना क्राउड है। सबका अपना अपना अपार्टमेंट होता है। तो हमारा अपार्टमेंट यहाँ का है, दस बज के पंद्रह मिनट का टाइम है हमारा। तो मैं यहाँ पंद्रह मिनट पहले पहुँच चुका हूँ, इसीलिए मैं थोड़ा सा वीडियो शूट कर लेता हूँ बाहर का, ताकि आप लोगों के साथ ये शेयर कर सकता हूँ। तो जब आप देखिए हमारा अपार्टमेंट टाइम ख़त्म हो चुका है, तो मैं इसे अंदर जाने के लिए मैंने एंट्री कर लिया है ऑलरेडी। तो ये हमारा अंदर का रास्ता है, यहाँ से अब हम लोग जाएंगे। पता नहीं आगे हमें कि वीडियो बनाने को मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसलिए मैं आपको यहीं पर ही बता देता हूँ, क्योंकि मैं इससे पहले भी गया हूँ ऑलरेडी passport office, तो मुझे पता है कि यहाँ क्या-क्या प्रोसेस होता है। तो हम लोग का यहाँ तीन सेक्शन होते हैं, ए बी एंड सी। तो ए सेक्शन में सबसे पहले जो है डॉक्यूमेंट्स, आपका पूरा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो है स्कैन किया जाता है, उसके साथ एक फॉर्म मिलता है आपको, तो वो सब फॉर्म भरना पड़ता है। वो सब आपको लैपटॉप में वो लोग खुद ही कर देते हैं, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती है। बस आपको ओरिजिनल जितने डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब वहाँ पर ही आपको शो करना पड़ता है। तो जब ये आपका मेरा हो जाएगा, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स हमने वहाँ पर सबमिट किया है और कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स हमारा लगता है, आपका कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लग सकता है। तो एक सेशन हमारा कंप्लीट हो गया है। इसमें हमें एक फ़ोटो लिया जाता है हमारा, जो हमें बैठाकर उन लोग सामने फ़ोटो खींच लेते हैं। उसके बाद एक फ़ाइल बना दिया जाता है, जो फ़ाइल आपके सामने दिख रहा है वो फ़ाइल वहाँ पर ही ये सेक्शन में आपका बना दिया जाएगा। वहाँ आपका सारे डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल चेक किए जाएंगे, जिसमें अपॉइंटमेंट लेटर रहेगा आपका, साथ ही साथ जो ओल्ड पासपोर्ट है आपका उसका फ्रंट एंड बैक दोनों के फ़ोटो कॉपी रहेंगे और ओरिजिनल साथ में चेक किया जाएगा। तो ये देखिए हमने जो ओल्ड पासपोर्ट था उसका फ़ोटो कॉपी यहाँ है हमारा, ओरिजिनल हमने वहाँ पर चेक ऑलरेडी करवा चुके हैं। साथ में आपके एजुकेशन सर्टिफिकेट चाहिए, आप अगर टेन पास है तो आप टेन सर्टिफिकेट दे सकते हैं। मैं ट्वेल्व पास हूँ तो मैं ट्वेल्व सर्टिफिकेट यहाँ पर सबमिट किया हूँ।
सर्टिफिकेट हो जाने के बाद अब आप अगर मैरिड हैं तो आपको मैरिड सर्टिफिकेट देना है, शो करना है वहाँ पर ही। और अगर आप अनमैरिड हैं तो आपको मैरिड सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। मैं मैरिड हूँ इसलिए मैंने मैरिड सर्टिफिकेट शो किया है, उसका भी यहाँ पर ही प्रिंट करके हमने ऐड कर लिया अपने फाइल में। सारे के कॉपी आपको लगेंगे, ओरिजिनल आपको सिर्फ वहाँ दिखाना है। साथ में आपको लगेगा यहाँ पर ही, ये हो जाने के बाद अब आपको एक एड्रेस प्रूफ चाहिए होगा, जिसमें आधार कार्ड आपका सबसे आगे रहता है। तो आधार कार्ड को ऑनलाइन आपको निकाल लेना है, जिसमें आपका वेरीफाइड टिक किया हो, और उसी टिक को आपको लेके जाना है। और इसे पहले एक कॉपी करवा लीजिए, कॉपी करा के रख लेना है। देखिए इस तरीके से टिक किया हुआ रहेगा आपका वेरीफाइड वाला, ये वेरीफाइड वाला ही मान्यता है, वहाँ पर ही एक्सेप्ट किया जाता है, अदरवाइज़ आपको एक्सेप्ट नहीं करेगा। अब हम लोग यहाँ पर देंगे वोटर कार्ड। अगर आपके पास वोटर कार्ड नहीं है तो आप इसकी जगह में ड्राइविंग लाइसेंस या कुछ और भी सबमिट कर सकते हैं। तो बस इतना ही हमारा डॉक्यूमेंट्स लगता है। अगर आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट है तो आप बर्थ सर्टिफिकेट ले जा सकते हैं। हमारा ऑलरेडी पासपोर्ट बना हुआ था, इसलिए बर्थ सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो हम लोग ए सेक्शन से बी सेक्शन में आ गए हैं। यहाँ थोड़ा सा वीडियो बना सकते हैं क्योंकि यहाँ थोड़ा वेटिंग करना पड़ता है हम लोगों को, करीबन 10 से 15 मिनट का वेटिंग होता है यहाँ पर ही। उसके बाद आपका नंबर आएगा, वो बोर्ड में आपको दिखाता है कि आपका फाइल नंबर आया है, किस काउंटर में आपको जाना है, तो उस काउंटर में आपको चले जाना है। तो पहले बी काउंटर में जब हम जाएंगे तो ये देखिए ये हमारा बी काउंटर का है, इसी सेक्शन में यहाँ पर ही मैं करवाने वाला हूँ। तो मैं अगर थोड़ा सा वीडियो बना लेता हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पर ही जाकर अपना वेरीफाई करवा लेता हूँ। तो बस यहाँ पर ही आपको कुछ नहीं करना है, आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट दिखाना है, जितने जीरोक्स आपने दिए हैं वो सारे को ये वेरीफाई, वेरीफाई कर लेंगे। उसके बाद यहाँ का प्रोसेस ख़त्म हो जाने के बाद 2 से 3 मिनट लगेगा, वो आपको सी सेक्शन में ले जा लेके चले जाएंगे। तो सी सेक्शन में देखिए हमारा कंप्लीट हो गया। वहाँ दिखा नहीं सकता था मैं वीडियो क्योंकि वहाँ बहुत जल्दी होता है काम, वहाँ पर वीडियो लेना अलाउड भी नहीं है। तो हमने सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करने के बाद अब मैं यहाँ से बाहर निकल गया हूँ। तो अब हम लोग चल जाते हैं अपने घर की तरफ। तो ये देखिए passport office है, आज के लिए passport office अलविदा, मैं जा रहा हूँ। तो देखिए अब हम लोग चल जाते हैं अपने घर की तरफ। मैं आपको थोड़ा सा यहाँ का व्यूज़ भी दिखा देता हूँ कि कैसा है। देखिए मैं घर जाने के लिए यहाँ पर ruby hospital के पास आ चुका हूँ। यहाँ पर मेट्रो स्टेशन है, तो मैं यहीं से अपना बस लूँगा, उसके बाद मैं अपना घर चले जाऊँगा। तो अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स ज़रूर करें। अगर आप Nawrin channel पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।